Engineering and technology doctor APJ Abdul Kalam technical university UP में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। आज की क्लास में हम लोग B M T C course B M T C एक सौ तैंतीस, जिसका नाम है वास्तविक विश्लेषण, उसके बारे में पढ़ेंगे। इस कोर्स में हम लोग खंड चार में सबसे पहले देखेंगे फलनों का सातत्य और अवकलनीयता। इसमें हम लोगों ने फलनों की अवकलनीयता देख लिया था, सातत्य भी देख लिया था। अब उच्च क्रम के अवकलन हम इस क्लास में देखेंगे। तो इसमें इकाई तेरह में हम लोग उच्चतर कोटि के अवकलज देखेंगे। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि कोई फ़ंक्शन कब हमारा उसका डिफरेंशिएबल का फ़ंक्शन होता है, ये हम लोग देख चुके हैं। तो प्रथम ऑर्डर का हम लोग डिफरेंशिएशन देख चुके हैं पिछली क्लास में। आज की क्लास में हम लोग उच्चतर ऑर्डर के अवकलज देखेंगे, मतलब द्वितीय अवकलज कब होगा, तृतीय अवकलज कब होगा किसी फ़ंक्शन का, तो इसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो मान लिया कोई फ़ंक्शन हमारा है जो किसी बिंदु P को अंतर्विष्ट करने वाले अंतराल कैपिटल I पर अवकलज एफ डैश का अस्तित्व है, तो इसको हम एफ डैश से डिनोट करेंगे। और एफ डैश हमारा जैसे कि हम लोग निकाल चुके हैं, तो अगर द्वितीय अवकलज हम लोगों को निकालना है जिसको डिनोट करेंगे एफ डबल डैश पी पर। एफ डबल डैश पी का अर्थ यह है कि हम उस फ़ंक्शन का डबल डेरिवेटिव निकालना है पी पॉइंट पर। तो इसी तरीके से हम किसी भी फ़ंक्शन का एनथ डेरिवेटिव भी निकाल सकते हैं, और एनथ डेरिवेटिव निकालने के लिए हमको एन माइनस वन डेरिवेटिव का यूज करना पड़ेगा। तो f n p this is equal to limit x tends to p f n minus one to power f n minus one x minus f n minus one p upon x minus p. तो इसका अर्थ है कि सबसे पहले हम एन माइनस वन डेरिवेटिव निकाल लें और ये लिमिट निकाल लें, तो उससे हमें एनथ डेरिवेटिव मिल जाएगा पी पॉइंट पर। तो एन की वैल्यू मान लीजिए आपने टू ले लिया, एन की वैल्यू थ्री ले लिया, एन की वैल्यू फोर, तो हम अलग अलग ऑर्डर के अवकलज निकाल सकते हैं। तो उदाहरण हम लोग देखेंगे इसमें। मान लिया हमारे पास कोई फंक्शन है f x equal to x cube modulus, तो एक्स क्यूब मॉडुलस, तो इसको हम लोग डिफाइन कर सकते हैं कि एक्स की वैल्यू जब जीरो से ग्रेटर है या जीरो के इक्वल है, तो ये हमारा हो जाएगा एक्स क्यूब। एक्स की वैल्यू जीरो से लेस है तो माइनस एक्स क्यूब। तो हम ये जीरो पॉइंट पर हम इसकी डिफरेंशिएबिलिटी चेक करेंगे क्योंकि वो आपका लिमिटिंग पॉइंट है। बाकी पर एक्स हमारा जीरो से कम है तो इसको इसका फर्स्ट डेरिवेटिव आपका हो जाएगा एक्स ज़ीरो से बड़ा है तो एक्स क्यूब तो three x square, double derivative six x और थर्ड डेरिवेटिव इसका हो जाएगा सिक्स। इसी तरीके से जब हमारा एक्स ज़ीरो से छोटा है तो minus three x square minus six x minus six. Zero because zero is the limiting point, तो ज़ीरो पर हमें डिफ्रेंसिएशन देखना है इसका कि डेरिवेटिव उसका क्या आएगा, तो वो हम लिमिटिंग केस उस केस में ले लेंगे। ज़ीरो पर जानने के लिए ये लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए, limit h tends to zero f h minus f zero upon h. तो अगर हम परिभाषा से देखें एफ एच हमारा एच क्यूब है, क्योंकि ज़ीरो की तरफ हम मूव कर रहे हैं पॉजिटिव साइड से, h tends to zero positive, तो उस केस में एफ एच की वैल्यू हमारी डेफिनेशन से एच क्यूब है और एफ जीरो की वैल्यू ज़ीरो है, तो h cube minus zero divided by h square, तो ये आपका एच स्क्वायर हो गया। Limit h tends to zero लगाएंगे हमारा ज़ीरो आ जाएगा। इसी तरीके से हम लोग limit h tends to zero from negative side ये देखेंगे f h minus f zero upon h cube, तो बाई डेफिनेशन हमारा एफ एच आप, आपका आया था माइनस एच क्यूब, तो minus h cube upon zero upon h, तो इसकी भी लिमिट हम लोग देखेंगे तो इसकी लिमिट भी ज़ीरो आ जाएगी। तो इस तरीके से हम फर्स्ट डेरिवेटिव उस फंक्शन का लिख सकते हैं कि f dash x equal to minus three x square जब एक्स हमारा जीरो से छोटा है, और जब एक्स हमारा जीरो से बड़ा है तो थ्री एक्स स्क्वायर हमने अभी देखा, और एक्स इक्वल टू जीरो पर इसका फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो आ गया। तो इस तरीके से फंक्शन ये डिफरेंशिएबल हो गया है सभी पॉइंट पर, जीरो चाहे हो, जीरो से बड़ा हो, जीरो से छोटा हो। इसी तरीके से हम इसका डबल डेरिवेटिव निकाल सकते हैं। तो डबल डेरिवेटिव जैसे हम लोगों ने निकाले हैं इसका f double dash x minus six x, f double dash x six x, ये हम लोग देख चुके हैं कि एक्स हमारा जीरो से छोटा है, जीरो से बड़ा। अब जीरो पर हम लोग निकालेंगे तो limit h tends to zero from positive side f dash h minus f dash zero divided by h. तो इस केस में आपका बाई डेफिनेशन से देख लीजिए एफ डैश एच, जब एच हमारा जीरो से पॉजिटिव साइड से आ रहा है तो हमारा आ जाएगा three h h square minus f dash zero, zero divided by h, तो ये आपका जीरो आ जाएगा। इसी तरीके से जीरो निगेटिव साइड से अप्रोच करेंगे तो हमारा जीरो आ जाएगा। कहने का अर्थ ये हुआ कि डबल डेरि-, डबल डिफ्रेंसिएशन इस फंक्शन का एग्जिस्ट करेगा और वो आपका आएगा माइनस सिक्स एक्स जब जीरो छोटा है, एक्स जीरो के बराबर है तो जीरो, एक्स जीरो से बड़ा है तो सिक्स एक्स आ जाएगा। तो इसी तरीके से हम लोग इसका थर्ड डेरिवेटिव भी निकाल सकते हैं। बस यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये होती है कि हम अगर, अ, किसी ऑर्डर का डेरिवेटिव अगर निकालना है सेकेंड थर्ड ऑर्डर का, तो प्रीवियस ऑर्डर का हमें पता होना चाहिए, तब उसके हेल्प से हम नेक्स्ट ऑर्डर का निकाल पाएंगे। तो इसी तरीके से फोर्थ ऑर्डर का भी निकाला जा सकता है और फोर्थ ऑर्डर का एग्जिस्ट करेगा नहीं करेगा ये भी इसमें देखने वाली बात है। अब थर्ड ऑर्डर का हालांकि ये भी एग्जिस्ट नहीं करता क्योंकि देखिए जीरो आपका छोटा है तो माइनस छः और जीरो, अ, जीरो से बड़ा है एक्स तो छः आएगा, जीरो पर नहीं लिमिट एग्जिस्ट कर रही होगी तो इसीलिए ये अस्तित्व तो नहीं आ रहा।
अब टेलर्स प्रमेय हम लोग देख लेते हैं। तो मान लिया हमारे पास कोई फंक्शन है जो capital I to real valued function है कैपिटल I interval पर, कैपिटल I हमारा क्लोज इंटरवल पी क्यू है। तो हमने ये मान लिया कि f dash f double dash f to power f to power nth derivative, तो ये एग्जिस्ट कर रहे हैं, मतलब एनथ डेरिवेटिव एग्जिस्ट कर रहे हैं और कैपिटल I पर एक कंटिन्यूअस संतत है, और एन प्लस वन डेरिवेटिव जो हमारा ओपन इंटरवल है पी कामा क्यू उसमें हमारा एग्जिस्ट कर रहा है। तो यदि a belongs to I, capital I में हमारा एक पॉइंट ए है, तो किसी x belongs to capital I, x और ए के बीच में एक बिंदु सी है, उसका अस्तित्व होगा, और वो अस्तित्व इस प्रकार से होगा कि एफ एक्स हमारा इस सीरीज एक्सपेंशन में हम लोग इसको डिनोट कर सकते हैं। तो f x equal to f a plus f dash a x minus a plus f double dash a upon factorial two x minus a square plus f nth derivative at a upon factorial n x minus a to power n. तो ये पावर नहीं है, ये एनथ डेरिवेटिव है इन ब्रैकेट। तो nth derivative in bracket, in in bracket में हम लोग एनथ डेरिवेटिव लिखते हैं। अगर यहाँ पे एफ एन होता तो वो उसकी पावर हो जाती, तो ये ध्यान रखने वाली बात होती है। Plus f n plus one तो derivative at c upon factorial n plus one x minus a to power n plus one. तो इस तरीके से ये आपका टेलर सीरीज एक्सपेंशन है जो टेलर्स प्रमेय से आपका आ जाता है। और इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि ये हमारा एक्सपेंशन अबाउट ए है, x equal to a point है, in powers of x minus a की पावर्स में है। तो यहाँ पे डेरिवेटिव हमें चाहिए है, ए पर डेरिवेटिव चाहिए है, first order, second order, third order, nth order भी ए पर चाहिए, n plus one order derivative c पर चाहिए। अब हम लोग f x equal to f a x minus a इस तरीके से लिख दिया, तो ये लास्ट टर्म जो है इसको रिमाइंडर टर्म कहते हैं, लैग्रांज फॉर्म ऑफ रिमाइंडर। तो इसको हम लोग कैपिटल आर एन एक्स से डिनोट करते हैं, x minus a to power n plus one upon factorial n plus one f n n plus one c. A और एक्स के बीच में जो पॉइंट हमारा है वो सी है। आर एन का ये सूत्र शेषफल का लैग्रांज रूप कहलाता है। तो इसको हम लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे देखिए आप ध्यान देने वाली बात है कि हम ये हमारा एन डिग्री का पॉलिनोमियल है, तो पी एन एक्स लिख दिया, तो फंक्शन वो एक्चुअली में अप्रोक्सीमेट हो गया function nth degree polynomial plus R n x. तो ये हमारा रिमाइंडर टर्म है।
मैक्लॉरिन सीरीज एक्सपेंशन, तो Maclaurin series expansion Taylor series expansion का पर्टिकुलर केस होता है। तो इसमें क्या है कि हम जीरो के अबाउट करते हैं, वहाँ पे हम x माइनस ए की पावर्स के अबाउट हम लोगों ने एक्सपेंशन किया था, यहाँ पे हम x माइनस जीरो मतलब x की पावर्स में एक्सपेंशन कर रहे हैं। और यहाँ पे कंडीशंस वही हैं कि फंक्शन जो है हमारा कैपिटल I interval पर उसका first derivative, second derivative, nth derivative continuous होना चाहिए और ओपन इंटरवल पी क्यू पर एफ एन प्लस वन का अस्तित्व होना चाहिए। और जीरो कैपिटल I interval में है तो किसी x belongs to I के लिए एक बिंदु हमारा c मिल जाएगा, जो c हमारा जीरो टू x के बीच में है, इसका अस्तित्व हो जाएगा। और a हमारा Taylor series Maclaurin series expansion है, f x equal to f zero x f dash zero x square y factorial two f double dash zero and so on. तो इसमें देखिए हमें डेरिवेटिव जीरो पॉइंट पर चाहिए है उस फंक्शन के, और रिमाइंडर टर्म में, लास्ट टर्म में ये हमारा सी पर डेरिवेटिव हम लोगों को चाहिए। तो ऐसे बहुत सारे उदाहरण हम लोग ले सकते हैं, उसका मैक्लॉरिन सीरीज एक्सपेंशन मतलब x की पावर्स में लिख सकते हैं। अगर हमने मान लिया कि x belongs to close interval p comma q x equal to a plus h, तो ये इसकी दूसरी फॉर्म इस तरीके से हो जाएगी f x equal to f a plus h equal to f a h f dash a plus h square upon factorial two f double dash a plus h power n upon factorial n nth derivative at a plus h power n plus one upon factorial n plus one n plus one derivative at c, और c हमारा a और a plus h के बीच में लाई कर रहा। तो इस तरीके से हम इस फॉर्म में भी इसको लिख सकते हैं, f a plus h equal to f a h f dash a plus h square upon factorial two f double dash a plus h to power n and so on, h to power n upon factorial f n derivative at a plus h to power n plus one upon factorial n plus one f n plus one derivative at a plus theta h, और थीटा हमारा जीरो टू वन में लाई करेगा उसके बीच में। तो इस तरीके से बहुत सारे उदाहरण ले सकते हैं। आप लोगों ने जैसे कि देखा होगा sine x, cosine x, e to power x के एक्सपेंशन आप लोगों ने देखे होंगे। इस तरीके से logarithmic function one plus x का एक्सपेंशन भी हम कर सकते हैं, और हमारा इंटरवल है जीरो टू वन। तो सबसे पहले क्या इसमें हम लोग Maclaurin series expansion x equal to zero के अबाउट निकालेंगे, तो इसका मतलब हमें सारे डेरिवेटिव निकालने पड़ेंगे एक्स इक्वल टू जीरो के अबाउट। तो इसका first derivative log one plus x का हो जाएगा one upon one plus x, second derivative minus one upon one plus x square, third derivative ऐसे निकाल लेंगे two upon one plus x cube. तो इस तरीके से हम एनथ डेरिवेटिव अगर इसका निकालें log one plus x function का, तो जो ये हमारा आ जाएगा, क्योंकि अल्टरनेट साइन यहाँ पे चल रहे हैं, तो minus one to power n minus one Factorial n minus one upon one plus x power n. तो इस तरीके से एन एथ डेरिवेटिव ये आ जाएगा। तो ये हम सारे डेरिवेटिव ज़ीरो पर निकाल लें तो फंक्शन वैल्यू ज़ीरो पर हमारी वन हो जाएगी, log one plus zero, log one is zero, f dash zero हमारा वन हो जाएगा, f double dash zero minus one. तो इसी तरीके से हमारा एनथ डेरिवेटिव एट ज़ीरो भी आ जाएगा। तो ये सारे डेरिवेटिव्स की वैल्यू हम एक्सपेंशन में लिख देंगे और एक्सपेंशन हमारा हो जाएगा x minus x square by two plus x cube by three minus x power four by four and so on, ऐसे एन टर्म और प्लस रिमाइंडर टर्म। तो रिमाइंडर टर्म अगर हमें निकालना है तो लॉग वन प्लस एक्स, क्योंकि राइट हैंड साइड फंक्शन हमारा लॉग वन प्लस एक्स है, माइनस ए पॉलिनोमियल जो एन डिग्री की आई है, अल्टरनेट साइन जिसमें है। तो ये remainder term x power n plus one upon factorial n plus one f n theta x, तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं। और एफ एन थीटा एक्स हमारा क्या है, क्योंकि फंक्शन हम लोग जानते हैं लॉग वन प्लस एक्स है, उसका एन डेरिवेटिव निकालेंगे और एन डेरिवेटिव थीटा एक्स पर निकाल लेंगे तो ये हमारा ए आ जाएगा। इसका मतलब इस केस में हमारा रिमाइंडर टर्म ए हो गया, minus one to power n x power n plus one upon n plus one one plus theta x to power n plus one. तो इस तरीके से ये हमारा रिमाइंडर टर्म आ गया। ऐसे बहुत सारे फंक्शन हैं जिनके आप निकाल सकते हैं मैक्लोरिन सीरीज एक्सपेंशन या टेलर सीरीज एक्सपेंशन भी निकाल सकते हैं, बशर्ते बस किस पॉइंट के अबाउट निकालना ये दिया हुआ हो। अतः आर एन एक्स इसका मॉडुलस वैल्यू निकालेंगे तो ये x power n plus one upon n plus one आ जाएगा, क्योंकि एक्स हमारा जीरो टू वन के बीच में है। तो एक्स हमारा जीरो टू वन के बीच में है तो वन प्लस थीटा एक्स हमारा वन से ग्रेटर हो जाएगा, तो one upon one plus theta x one से लेस हो जाएगा, क्योंकि थीटा की वैल्यू हम लोग जानते हैं जीरो टू वन के बीच में है। इसलिए हम निष्कर्ष निकालते हैं कि R n x tends to zero n tends to infinity. तो इस तरीके से, क्योंकि एन जब बहुत लार्ज हो n tends to infinity R n x आपका जीरो की तरफ टेंड करेगा, तो उससे हमारा लॉग वन प्लस एक्स का एक्सपेंशन हो जाएगा x minus x square by two plus x cube by three minus x power four by four and so on, close interval zero comma one में। तो लॉग वन प्लस एक्स का एक्सपेंशन है, इनफाइनाइट सीरीज एक्सपेंशन ये है, क्योंकि एन टेंस टू इन्फिनिटी हम लोगों ने लिया है। अब हम लोग ये देखेंगे कि कोई भी फंक्शन, कोई भी फलन है कैपिटल एफ, वो कैपिटल I interval पर परिभाषित है और कैपिटल I का सी एक इंटीरियर पॉइंट है।
तो उस इंटीरियर पॉइंट पे फंक्शन लोकल मैक्सिमा होगा, मतलब स्थानीय उच्चतम होगा या लोकल मिनिमा होगा। इसको जानने के लिए डेफिनेशन हमारी ये है कि x equal to सी पर f का एक स्थानीय या सापेक्ष उच्चतम होना कहा जाता है यदि there exist a delta greater than zero such that f x less than f c. मतलब हम उस c पर c के अबाउट एक नेबरहुड ले लें, जो नेबरहुड आपका हो जाएगा c minus delta to c plus delta. तो x सारी वैल्यू उस नेबरहुड में हो except x equal to c, तो एफ एक्स हमेशा एफ सी से छोटा हो, तो वो आपका लोकल मैक्सिमा पॉइंट हो जाएगा। अगर हमने नेबरहुड सी के अबाउट लिया है और लोकल मिनिमा कब होगा, जब डेल्टा ग्रेटर देन जीरो के लिए हमें एक एक ओपन नेबरहुड ऐसा मिल जाए कि एफ एक्स की वैल्यू एफ सी से बड़ी हो, तो वो आपका लोकल मिनिमा हो जाएगा। तो ऐसे लोकल मिनिमा हो किसी पॉइंट पर या लोकल मैक्सिमा हो, तो उसको हम लोग कह देंगे स्थानीय चरतम होना कहा जाता है, मतलब लोकल एक्सट्रीमा, चाहे मैक्सिमा हो चाहे मिनिमा हो किसी पॉइंट पर। अब हम लोग ग्राफ से देख सकते हैं कि हमारा y equal to sine x का ग्राफ है मान लीजिए, तो पाई बाई टू पे ये देखिए वन वैल्यू ले लेता है, माइनस पाई बाई टू पे माइनस वन वैल्यू ले लेता है। तो किसी भी इंटरवल में हम लोग देख सकते हैं कि मान लीजिए जीरो टू पाई में देख सकते हैं, जीरो टू पाई में कहाँ पर लोकल मैक्सिमा हो रही है, ऐसे जीरो टू माइनस पाई में कहाँ पे लोकल मिनिमा हो रही है। तो देखिए ग्राफ से आपको दिख रहा है कि पाई बाई टू पर देखिए मैक्सिमा हमें मिल रही है, <coughs> माइनस पाई बाई टू पे मिनिमा मिल रही है। तो इस तरीके से हम लोग ग्राफ से भी देख सकते हैं। मान लिया कोई कैपिटल I पर परिभाषित फलन स्मॉल एफ है और मान लिया कि एक interior point C belongs to capital I पर स्थानीय चरतम है, लोकल एक्सट्रीमा है। यदि सी पर एफ के अवकलज का अस्तित्व है तो एफ डैश सी की वैल्यू जीरो आएगी। ये ध्यान देने वाली बात है। तो सी पर एफ का एक स्थानीय चरतम चरमतम होने के लिए प्रमेय तीन हमें एक आवश्यक प्रतिबंध प्रदान करती है। तो अगर हमारा लोकल एक्सट्रीमा अगर है तो एफ डैश की वैल्यू जीरो होगी। इसके जस्ट रिवर्स अगर बात करें कि एफ डैश सी की वैल्यू जीरो है तो क्या ये लोकल आपका लोकल एक्सट्रीमा है या नहीं है, तो ये नहीं होगा, रिवर्स ट्रू नहीं होगा। तो मान लीजिए हम लोगों ने इसको देख भी सकते हैं कि मान लीजिए कोई फलन है f x equal to x cube फलन है, माइनस वन टू वन पे है, तो ज़ीरो इसका इंटीरियर पॉइंट होगा माइनस वन टू वन पर तो एफ़ डैश एक्स की वैल्यू थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगी तो एफ़ डैश ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा तो एफ़ डैश ज़ीरो हमारा ज़ीरो हो जाएगा। अब हम जाँच करेंगे कि क्या फलन एफ़ का एक स्थानीय निम्नतम या उच्चतम है तो देखिए एफ़ ज़ीरो की वैल्यू हमारी ज़ीरो आएगी। ये हम हम लोग ग्राफ से भी देख सकते हैं कि x equal to zero की इसके जस्ट रिवर्स हमारा ट्रू नहीं है। तो एफ़ एफ़ डैश ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, लेकिन ज़ीरो पर क्या मैक्सिमा है या मैक्सिमा है या मिनिमा है, लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमा, ये ध्यान देने वाली बात है। तो इस फलन में ना तो लोकल मैक्सिमा ना लोकल मिनिमा मिल पाएगी। अब क्रिटिकल पॉइंट क्रिटिकल पॉइंट कोई बिंदु x इक्वल टू सी किसी फलन f का एक क्रिटिकल पॉइंट तब कहलाएगा या तो c पर फ़ंक्शन का अवकलज ना हो, वो फ़ंक्शन डिफरेंशिएबल ना हो, और अगर अवकलज है तो उस एफ़ डैश सी ज़ीरो आए। तो इस केस में ऐसे पॉइंट जहाँ पे या तो उसका फ़ंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है या उसका अवकलज एफ़ डैश सी ज़ीरो आ जाए, तो उस पॉइंट सी को हम कहेंगे क्रिटिकल पॉइंट, और एफ़ सी जो वैल्यू होगी उसको कहेंगे स्टेशनरी वैल्यू, उस पॉइंट पर फ़ंक्शन की वैल्यू को कहेंगे स्टेशनरी वैल्यू, स्थिर मान। अब कुछ टेस्ट हैं, तो प्रथम अवकलज टेस्ट क्या है? मान लीजिए हमारा एफ़ फ़ंक्शन है वो ए बी पर कंटिन्यूअस है और सी एक इंटीरियर पॉइंट है उस कैपिटल I interval का। अब ए सी उसको ब्रेक कर लिया, ए सी और सी बी इंटरवल पर फ़ंक्शन अवकलनीय है, सी के बारे में कुछ नहीं कहा गया कि सी पॉइंट पर, तो there exist a delta greater than zero such that open interval c minus delta to c plus delta capital I में हो, मतलब interior point, c minus delta x c के लिए एफ़ डैश एक्स की वैल्यू ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ी हो, और दूसरा सी और सी प्लस डेल्टा, मतलब इस ओपन इंटरवल को दो पार्ट में ब्रेक कर लिया गया, एक में c minus delta to c और दूसरे में c to c plus delta, तो c minus delta to c में f double f dash x zero या ज़ीरो से बड़ा हो और c to c plus delta में एफ़ डैश एक्स ज़ीरो से छोटा हो, तो सी को फ़ंक्शन का स्थानीय उच्चतम होता है ये कहेंगे। इसके जस्ट अपोजिट स्थानीय निम्नतम हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। तो देखिए c minus delta to c में function f double dash f dash x हमारा ज़ीरो से छोटा है, ज़ीरो से छोटा है बराबर है, और c to c plus delta में फ़ंक्शन हमारा एफ डैश एक्स ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ा है, तो इसको कहेंगे स्थानीय निम्नतम। तो दोनों ये जो भी नेबरहुड है, मतलब ओपन इंटरवल है, सी के about neighbourhood c minus delta c plus delta, दो पार्टों में इसको ब्रेक कर लिया, उससे हम लोगों ने वैल्यू देख ली कि एफ डैश एक्स की वैल्यू देखिए c minus delta to c में greater than equal to zero है और दूसरे में less than equal to zero है, जिसके जस्ट रिवर्स दूसरे में हो गया। तो ऐसे मान लिया हम लोग लोगों ने एक फंक्शन ले लिया f x equal to x cube minus three x minus four, तो एफ डैश एक्स निकाल सकते हैं three x square minus three और three x square minus three में थ्री कॉमन ले लीजिए, x minus one x plus two factor कर लिए। अब f dash x equal to zero, तो f dash x equal to zero किन पॉइंट्स के लिए होगा, जब एक्स हमारा वन हो या हमारा माइनस वन हो। तो दो पॉइंट हमें मिले हैं, दो संभव चरतम बिंदु मिले हैं। अब पहले पर विचार करने एक्स इक्वल टू वन पर विचार करें तो एक्स इक्वल टू वन के लिए विचार करें तो यदि जीरो एक्स वन में हो, मतलब open interval zero to one में एक्स है, तो एक्स प्लस वन हमारा जीरो से बड़ा होगा और एक्स माइनस वन जीरो से छोटा होगा। तो इस तरीके से अगर हम देखें कि एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो से छोटी होगी, एक्स हमारा जीरो से बड़ा है, एक्स प्लस वन भी जीरो से बड़ा होगा, एक्स माइनस वन भी जीरो से बड़ा होगा, तो एफ डैश एक्स भी जीरो से बड़ा होगा। तो प्रमेय चार के अनुप्रयोग से हम कह सकते हैं कि एक्स इक्वल टू वन हमारा स्थानीय उच्चतम है और x equal to minus one स्थानीय निम्नतम है, मतलब लोकल मैक्सिमा। अब द्वितीय अवकलज टेस्ट हमारा है, कैपिटल I एक अंतराल है, इंटरवल है, आई पर सी एक अभ्यंतर बिंदु इंटीरियर पॉइंट, तो फलन आई पर f capital I to R अवकलनीय है तथा f dash c equal to zero है और f double dash c zero से कम है तो हम कहेंगे स्थानीय उच्चतम, और f double dash c zero से बड़ा है तो सी पर कहेंगे स्थानीय निम्नतम। तो मतलब कोई भी फंक्शन है उसका फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो के इक्वेट करिए तो उस पर फिर देखिए उस पॉइंट पर उस पॉइंट पर डबल डेरिवेटिव वैल्यू जीरो से छोटी है तो स्थानीय उच्चतम कहेंगे, डबल डेरिवेटिव की वैल्यू जीरो से बड़ी है तो स्थानीय निम्नतम कहेंगे। तो ऐसे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं। हमारा फंक्शन है sine x one plus cosine x, x हमारा जीरो टू टू पाई में है, तो फर्स्ट डेरिवेटिव निकाल सकते हैं आप प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शन से, तो कोसाइन एक्स और साइन एक्स का कोसाइन एक्स हो जाएगा one plus cosine x minus sine x और वन प्लस कोसाइन एक्स का माइनस साइन एक्स, तो माइनस साइन स्क्वायर एक्स।
तो इसको हम लोग लिख सकते हैं cosine x plus cosine two x. तो एफ डैश एक्स को जीरो को इक्वेट करेंगे तो उससे एक्स की वैल्यू हमें मिल जाएगी पाई बाई थ्री। तो वो पॉइंट हमें मिल गया जिस पर या तो लोकल मैक्सिमा होगी या लोकल मिनिमा होगी। तो क्या है वो? <coughs> तो डबल डेरिवेटिव हम लोगों ने निकाला, f double dash x, first derivative निकाल चुके हैं तो minus sine x minus two sine two x, और डबल डेरिवेटिव की वैल्यू पाई बाई थ्री पर निकालने हैं, और पाई बाई थ्री पर वैल्यू जब निकालेंगे तो minus sine pi by three minus two sine two pi by three, तो दोनों वैल्यू निगेटिव होंगी, सम करेंगे दोनों का तो निगेटिव वैल्यू आ जाएगी। तो इसका मतलब यह है कि हमारा फलन स्थानीय उच्चतम है, लोकल मैक्सिमा, क्योंकि ये डबल डेरिवेटिव निगेटिव आ गया उस पॉइंट पर। अब हम लोग फलनों का समाकलनीयता पढ़ेंगे खंड पांच में। तो इसमें इकाई चौदह हमारी है रीमान समाकल। तो इसमें सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, कोई फंक्शन हमारा दिया होता है और किसी इंटरवल पे दिया होता है। तो किसी इंटरवल मान लीजिए हमारा close interval a comma b है, तो close interval a comma b के एक विभाजन हम लोग कर लेंगे। तो एक विभाजन को एक परिमित फाइनाइट विभाजन कैपिटल I में स्थित बिंदुओं के एक ऐसे क्रमित समुच्चय p equal to x naught x one x n minus one x n के रूप में परिभाषित कर देंगे। मतलब जो हमारा क्लोज्ड इंटरवल है उसको ब्रेक कर लिया। तो पहला पॉइंट हमारा एक्स नॉट हो गया, फिर उसके अगला पॉइंट एक्स वन हो गया, एन माइनस वन टाइम ऐसे हो गया, एनथ जो है हमारा पॉइंट बी के बराबर कर लिया। तो ये हमारा फाइनाइट एक तरीके से डिवीजन है उस इंटरवल का। तो इसको ये जो डिवीजन है तो इसके अगर अंतराल हम कहें तो एन अंतराल हमें मिल जाएंगे। तो एन अंतराल तो I one हमारा x naught x one, I two x one x two, I n x n minus one x n, तो इस तरीके से हमें सब इंटरवल मिल गए हैं। तो आई में सब इंटरवल को कहा x i minus one to x i, तो उसकी लंबाई हो जाएगी लंबाई x i minus x i minus one, तो इसको डेल्टा एक्स आई से निरूपित कर दिया। तो उन स्थितियों में जहां कोई भ्रम नहीं हो, हम सुविधा के लिए कैपिटल पी को x i close interval x i minus one x i i varies from one to n, तो ये फाइनाइट आपके सब इंटरवल हो गए हैं तथा उप अंतराल को इसकी लंबाई डेल्टा एक्स आई द्वारा निरूपित कर सकते हैं। मतलब हमने इंटरवल का डिवीजन कर लिया, फाइनाइट डिवीजन कर लिया, उससे हमें finite number of sub interval मिल गए और वो हमारे एन इंटरवल है।
अब कैपिटल पी इसको पार्टीशन मान लिया, मान लीजिए कैपिटल पी हमारा एक पार्टीशन है, तो कैपिटल पी का नॉर्म या मेस हम लोग करेंगे maximum of x one minus x naught, x two minus x one, x n minus x n minus one. तो ये जो इसकी मैक्सिमम जो वैल्यू है, क्योंकि एक्स नॉट एक्स वन से छोटा है, तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू को नॉर्म ऑफ that partition कहते हैं। और capital I, I suffix I, T I, जहाँ पे टी आई हमारा क्या है, टी आई आईथ इंटरवल में, आईथ सब इंटरवल का कोई पॉइंट है, x I minus one to x I, close interval का कोई भी पॉइंट है, तो हम पी कैप से डिनोट करेंगे कैपिटल I, इसमें capital I suffix I T T I, और टी आई हमें पता है, और ए आई की वैल्यू हमारे वन टू एन, मतलब एन हम लोगों ने ए सब इंटरवल इसमें ले लिए हैं, मतलब डिवीजन हमारे हो गए हैं, फाइनाइट डिवीजन जो एन। तो किसी फलन, हमारा कोई फलन है, रियल वैल्यूड फंक्शन है f close interval a b to R का ए बी के एक टैग किए हुए विभाजन P cap equal to x I minus one comma x I T I के संगत रिमान योग संख्या, जिसको डिनोट करेंगे capital S F P cap, इस तरीके से परिभाषित कर सकते हैं। मतलब sigma summation varies from one to N F T I, मतलब फंक्शनल वैल्यू उस आईथ सब इंटरवल के अंदर जो पॉइंट है टी आई उस पर फंक्शन वैल्यू और उसको गुणा कर देंगे उसकी लेंथ से, उस इंटरवल की लेंथ से, और समेशन कर देंगे I varies from one to N, तो इससे हमारा रिमान योग आ जाएगा इक्वेशन नंबर वन से उस पर्टिकुलर पार्टीशन के लिए। तो इस तरीके से इसको ग्राफ से भी हम देख सकते हैं, हमारा फंक्शन भी दिख रहा है यहाँ पे, और x naught to x six मान लीजिए हमारा ए पार्टीशन दिख रही है, और T one T two A उस हर पार्टीशन में x naught to x one इसमें टी वन है, x one to x two T two है, टी थ्री है, तो इस तरीके से इंटीरियर पॉइंट है। तो उस पर फंक्शनल वैल्यू आप और उसकी लेंथ ऑफ that partition से मल्टीप्लाई कर दें तो रिमान सम हमें मिल जाएगा। अब हमने मान लीजिए हमारे पास एक उदाहरण है कि एफ एक्स हमारा फंक्शन एक्स है और इसको उप अंतराल इस तरीके से है, क्लोज इंटरवल जीरो टू वन है और उसको हमें ब्रेक करना है। तो हमने मान लीजिए पहला सब इंटरवल ले लिया zero to one by n, दूसरा sub interval one by n to two by n, ऐसे एनथ इंटरवल जो हमारा होगा वो एन माइनस वन मतलब one minus one upon n to one. तो इस तरीके से हम लोगों ने ले लिए है, पार्टीशन ले लिए है।
तो जहाँ टैगों को T I equal to I upon N द्वारा व्यक्त किया गया तो इस केस में हमें रीमान सम का निकालना है, रीमान सम कितना होगा। तो f x equal to x हमारा फ़ंक्शन है, आई की value one two three up to n है, टी आई की वैल्यू हम लोगों ने ले ली है, मतलब आईथ इंटरवल आईथ इंटरवल में इंटरवल में हम लोगों ने आई अपान एन ले लिया है, आई की वैल्यू वन टू एन है और आईथ इंटरवल की सब इंटरवल की लेंथ हमारी डेल्टा एक्स आई हो जाएगी I upon n minus I minus one upon n, तो ये वन अपान एन आ जाएगी। तो हमें ये निकालना है, रीमान सम निकालना है पार्टीशन के लिए। तो I varies from one to n f T I, तो एफ टी आई और x minus x I minus x I minus one, तो ये आप, आपका वन अपान एन हो गया। और एफ टी आई इसकी वैल्यू हमारी हो जाएगी, क्योंकि फंक्शन हमारा f x equal to x है, तो आई अपान एन हो जाएगा, तो I upon n square one upon n square sigma I varies from one to n I. तो हम जानते हैं arithmetic progression one plus two plus three up to n, n n plus one by two, तो ये एन एन कैंसिल हो जाएगा, तो n plus one upon two n a हमारा आ जाएगा। तो हमारा फ़ंक्शन है f x equal to x और अंतराल जीरो टू वन है, तो उसको ब्रेक करके हमने रीमान सम निकाल लिया। अब कोई फंक्शन रीमान इंटीग्रेबल कब होगा? कोई फलन f a to b to R capital A B A small b interval पर रीमान समाकलनीय तब होगा, रीमान इंटीग्रेबल तब होगा जब हमें एक ऐसी संख्या कैपिटल एक्स वास्तविक संख्या हमें मिल जाए जो फाइनाइट भी हो, जिसके लिए for a given epsilon greater than zero there exist a delta which depends on epsilon greater than zero, ऐसा मिल जाए जो इसका जो मेस है पी कैप का मेस डेल्टा एप्सिलॉन वाले ए बी के प्रत्येक टैग किए विभाजन पी कैप के लिए S F P minus L का जो डिफरेंस हो एब्सोल्यूट वैल्यू उसकी, तो ए एप्सिलॉन से छोटा हो, इसको संतुष्ट करे तो हम कह देंगे वो हमारा फंक्शन रीमान इंटीग्रेबल है और उसकी वैल्यू आएगी, रीमान इंटीग्रेशन की जो वैल्यू आएगी integration from a to b f x d x की वैल्यू कैपिटल एल आ जाएगी। तो ए हमारा ए और बी समाकल के परिबद्ध बाउंड्स ऑफ इंटीग्रल कहलाते हैं, मतलब पहली लोअर लिमिट और अपर लिमिट जो है वो इंटीग्रेशन की है, जिनमें ए निम्न परिबद्ध और बी ऊपरी परिबद्ध होता है, मतलब लोअर लिमिट और अपर लिमिट। तो ऐसा अगर मिल जाए तो कह देंगे फंक्शन हमारा रीमान इंटीग्रेबल है।
अब ऐसे सारे फ़ंक्शन, मान लीजिए कोई फ़ंक्शन f है, वो ए बी इंटरवल पर डिफाइंड है, तो ऐसे सारे फ़ंक्शन जो समाकलनीय फलन है तो उस उनका सेट को हम आर ए बी से डिनोट करेंगे। मतलब f belongs to R A B का मतलब है कि f function Riemann integrable है ओवर इंटरवल ए बी। तो ऐसे सारे फलन जितने भी रीमान इंटीग्रेबल हैं उस सेट को जिसमें इनफाइनाइट पॉइंट्स हो सकते हैं कैपिटल आर ए बी से डिनोट करेंगे। तो यदि f belongs to R A B तो समाकलन का मान अद्वितीय रूप से निर्धारित हो जाता है। तो कोई फ़ंक्शन रीमान इंटीग्रेबल है तो उसकी कोई वैल्यू हमारी मिल जाएगी। अब हम कोई एग्जाम्पल ले सकते हैं कि मान लीजिए x हमारा क्लोज इंटरवल जीरो वन के लिए एच एक्स हमारा फलन x है, द्वारा परिभाषित संतत फलन h from zero to one to R लीजिए, तो दिखाइए कि h हमारा रीमान इंटीग्रेबल है, रीमान समाकलनीय है, और जो उस इंटीग्रेशन की वैल्यू आएगी zero to one h x d x वो आपकी वन बाई टू आएगी। तो दो चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो गई कि कोई फंक्शन रीमान इंटीग्रेबल है या नहीं है। अगर रीमान इंटीग्रेबल है तो उसकी वैल्यू क्या फाइनाइट वैल्यू आएगी, तो उसमें उसमें हम लोग इंटरेस्टेड हैं। तो मान लिया हमारे पास इंटरवल जीरो टू वन है, कोई एक विभाजन इसके लिए ले लिया P, जो हमारा आ गया capital I I I varies from one to N, तो अंतराल capital I equal to X I minus one to X I का इसका इस सब इंटरवल का मध्य बिंदु हमारा हो जाएगा X I minus one plus X I by two. तो टैग किए गए विभाजन क्यू कैप आई क्यू और क्यू आई के संगत रीमान सम हम लोग निकाल सकते हैं कि एस एच क्यू कैप कितना आएगा। तो एस एच क्यू कैप का मतलब H functional value at Q I point I varies from one to N और <coughs> उस सब इंटरवल की लेंथ जो आपका X I minus X I minus one ये आएगी। तो हम लोग देख सकते हैं कि X I minus X I minus one और उसकी वैल्यू हम लोगों ने क्यू आई, तो एच क्यू आई अगर हम लोग देख लें तो एच क्यू आई, क्योंकि क्यू आई हमारा पॉइंट है X I minus one plus X I, तो F x equal to x पर इसकी वैल्यू हमारी हो जाएगी one by two X I plus X I minus one और ये आपका X I minus X I minus one. तो ये इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आपका वन बाई टू, ये आपका हो जाएगा X I square minus X I minus one square, ये आपका आ जाएगा। तो इस तरीके से इसको जब सिंप्लीफाई करें, आई की वैल्यू वन रखेंगे, टू रखेंगे, अप टू एन रखेंगे, तो आपस में टर्म कैंसिल भी, कैंसिल भी होंगे और ये आपका one upon two one square minus zero square ये आ जाएगा। इसका मतलब ये इसकी वैल्यू वन बाई टू ए आई है।
तो इस तरीके से हमारा ये आ गया, वन बाई टू इंटीग्रेशन की वैल्यू आ गई है। अब मान लिया हमारा P cap capital I suffix I T I, ये हमारा कोई भी पी कैप को हमने इस तरीके से डिनोट किया, मतलब उस इंटरवल को हमने सब इंटरवल डिवाइड कर दिया। इंटीरियर पॉइंट मान लीजिए आईथ इंटरवल का इंटीरियर पॉइंट टी आई है, तो P cap equal to beta वाले जीरो टू वन इंटरवल का एक स्वैच्छिक टैग किया गया विभाजन है। तब सभी I equal to one to N value के लिए हमारा X I minus X I one zero से बीटा से छोटा होगा। तो मूलभूत आधारभूत विभाजन पी में अंतरालों के समान वर्गों का प्रयोग करते हुए अंतरालों कैपिटल I के मध्य बिंदुओं को टैग क्यू आई चुनते हुए एक नया टैग किया गया विभाजन क्यू कैप बना सकते हैं। तो चूंकि टी आई और क्यू आई एक ही अंतराल कैपिटल I आई के सदस्य हैं, तो इसीलिए हम प्रत्येक I equal to one to N के लिए ऐसा कर सकते हैं, T I minus Q I less than beta. तो ये हमारा एच एस एच पी, मतलब ये पहला आपका टैग है पी कैप और दूसरा क्यू कैप है, तो इसका हमने डिफरेंस निकाला, उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू ले ली और एब्सोल्यूट वैल्यू ये सब करने के बाद, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये आपका कॉमन आ जाएगा, ये T I minus Q I, इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू, इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू से लेस होगी, तो इस तरीके से लिख लिया। X I X I minus one से बड़ा है तो ये पॉजिटिव क्वांटिटी होगी, तो अब एच ए हमारा बीटा से लेस हमने लिया है, तो बीटा से लेस ले लिया और एक Q X I minus X I minus one, I varies from one to N, तो इस तरीके से ये कैंसिल हो जाएंगे। जब आई की वैल्यू वन रखेंगे, टू रखेंगे, आपस में टर्म कैंसिल होंगे और वो हमारा X N minus X naught मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमें ये वैल्यू बीटा मिली है जो कि हमारा P cap capital P cap के इक्वल आया। तो इस तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि इसकी वैल्यू हमारी वन बाई टू आ गई है। ये फंक्शन हमारा रिमान इंटीग्रेबल है और इसकी वैल्यू वन बाई टू आ गई। अब मान लिया हमारे पास कोई फंक्शन है A to B to R में जो रिमान समकलनीय है, समकलनीय है, तब limit h n tends to zero P N cap इसका नॉर्म जो है वो जीरो की तरफ टेंड करेगा। तो ऐसे टेंड करने वाले नॉर्म के लिए टैगों टी एन के किसी सहचारी अनुक्रम के लिए हम प्राप्त कर सकते हैं। मतलब A to B F X D x की वैल्यू हो जाएगी limit n tends to infinity, ये रिमान सम ले लिया S F P N cap, तो इसकी लिमिट निकाल ली, उसके बराबर होगा। ये प्रत्येक के लिए है।
और इस पर बेस्ड हम लोग देख सकते हैं कि मान लीजिए ज़ीरो टू वन इंटरवल में है, हम लोगों को देखना है f x equal to x function Riemann समाकलनीय है और उसकी वैल्यू जो होगी वो वन बाई टू होगी। तो जैसा कि आप लोग जानते भी हैं zero to one x d x इसकी वैल्यू वन बाई टू, क्योंकि इसका इंटीग्रेशन करेंगे x square by two, upper limit lower limit रखेंगे ज़ीरो टू वन तो वन बाई टू आती है। तो इसको प्रूव भी कर सकते हैं, रीमान समाकलन से हम लोग देख भी सकते हैं। तो मान लिया हम लोगों ने कोई एक विभाजन ले लिया और ये विभाजन है पी एन इक्वल टू इस इंटरवल का ज़ीरो टू वन इंटरवल का विभाजन है I upon n, I varies from zero one two up to n. तो ये विभाजन है और टैग इसके हमने ए ले लिए हैं आई अपान एन, तो ये टैग ले लिया, ए विभाजन ले लिया। तो इस रीमान सम हम देखें इस टैग और विभाजन के लिए S F P N cap, तो ये हमारा रीमान सम ए आता n square plus two n upon two n square, ये देख भी सकते हैं आप, यही आएगा। और limit n tends to infinity इस पे अप्लाई करेंगे तो इसमें limit n tends to infinity n square plus n upon two n square, limit इसमें निकालें एन स्क्वायर से डिवाइड करके तो आपके वन बाई टू आ जाएगा। तो अतः प्रमेय दो से हम लोग प्रीवियस थ्योरम से कह सकते हैं zero to one x d x की वैल्यू वन बाई टू आएगी, और ये वैसे भी हम लोग जानते हैं। तो ये फंक्शन रीमान समाकलनीय है और उसकी वैल्यू वन बाई टू। इसीलिए कॉसी का प्रति निष्कर्ष भी हम लोग देख सकते हैं कि कॉची कंडीशन क्या है कोई फंक्शन को समाकलन नहीं होने के लिए। तो मान लीजिए हमने कोई फलन है हमारे पास f a b to R, तो ए फंक्शन रीमान इंटीग्रेबल कब होगा, यदि और केवल यदि for a given epsilon greater than zero के लिए हमें ईटा एप्सिलॉन जो कि एप्सिलॉन पर डिपेंड करेगा ऐसा ग्रेटर देन जीरो एक नंबर ऐसा मिल जाए, एग्जिस्ट कर जाए, जिसके लिए norm of this P cap और नॉर्म ऑफ क्यू कैप ये हमारा ईटा एप्सिलॉन से छोटा हो, होने ऐसा हो ए बी के पी कैप और क्यू कैप क्रमशः कोई टैग के विभाजन है, तो हमारा S F P cap minus S F Q cap इसकी वैल्यू एप्सिलॉन से लेस होगी। मतलब ए हम लेके चलें, ए प्रूव कर दें। मतलब दो हमने ऐसे विभाजन लिए हैं, पहले विभाजन के लिए इसका नॉर्म जो है ईटा एप्सिलॉन से छोटा हो, इसका नॉर्म एप्सिलॉन से छोटा हो, तो इन दोनों के लिए इस एब्सोल्यूट वैल्यू की वैल्यू एप्सिलॉन से छोटी हो। मतलब इस रीमान सम और इस रीमान सम का हम डिफरेंस जब लें वो एप्सिलॉन से छोटी हो, तो हम कह सकते हैं वो फंक्शन हमारा रीमान समाकलनीय हो सकता है। उदाहरण भी हम लोग देख सकते हैं इसके। मान लीजिए हमारे पास एक फंक्शन है f x zero to one R में, रियल वैल्यूड फ़ंक्शन। तो एफ़ एक्स की वैल्यू वन है जब एक्स हमारा ज़ीरो टू वन में परिमेय संख्या है, और इसकी वैल्यू ज़ीरो है जब हमारा अपरिमेय संख्या है। तो इस फ़ंक्शन को हम लोग डिरिचलेट फ़ंक्शन कहते हैं। तो कॉसी कंडीशन से हम लोग ये दिखाना है हमें कि ये फ़ंक्शन रिमान समाकलनीय है या नहीं है, तो ये हम लोग देख सकते हैं। तो मान लिया हमने एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू हमने वन बाई टू ले ली और एक हमने विभाजन ले लिया पी पी कैप, वो आपका close interval zero to one का विभाजन है। तो जिसके सभी टैग परिमेय संख्या है, ऐसे टैग ले लिए जो परिमेय संख्या है, तो उसके लिए हमारा Riemann sum S F P cap हमारा वन हो जाएगा, क्योंकि परिमेय संख्याओं के लिए फ़ंक्शन वैल्यू हमारी वन दी हुई है। और दूसरा विभाजन क्यू कैप ऐसा ले लिया है जिसके लिए सभी टैग अपरिमेय संख्याएँ हैं, तो उसके लिए एस एफ़ क्यू कैप की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। तो मान लीजिए हमने डेल्टा ग्रेटर देन ज़ीरो के लिए ऐसा ले लिया है, पी कैप इसका नॉर्म डेल्टा से छोटा, क्यू कैप का नॉर्म डेल्टा से छोटा, तो ऐसे विभाजनों के लिए पी कैप और क्यू कैप का चयन करना संभव है। परंतु ऐसी सभी कंडीशन में हम जब इसका डिफरेंस निकालेंगे S F P cap minus S F Q cap, क्योंकि दो विभाजन लिए हैं तो उनकी वैल्यू देखिए, इसका दोनों का डिफरेंस लिखा है वन माइनस ज़ीरो, तो इसकी वैल्यू हमारी वन आ जाएगी। तो वन हमारा एप्सिलॉन से बड़ा है, तो कंट्राडिक्ट कर गया, जो हमारी कॉची कंडीशन है वो कंट्राडिक्ट कर गई। तो कॉची कंडीशन कंट्राडिक्ट कर गई, इसका मतलब है कि हमारा फ़ंक्शन जो है वो डिरिचलेट फ़ंक्शन जो था वो रीमान समाकलनीय नहीं है, क्योंकि दो ऐसे विभाजन लिए, एक ऐसा विभाजन के करस्पॉन्डिंग लिया जहाँ परिमेय संख्याओं के लिए टैग लिया है वहाँ पे, दूसरा हमने अपरिमेय संख्याओं की बात की है। तो दोनों विभाजनों के लिए देखिए डिफरेंस की इसकी वैल्यू ली S F P cap minus S F Q cap, इसकी वैल्यू वन जो कि वन बाई टू से ग्रेटर हो गई, तो ये डिरिचलेट फ़ंक्शन हमारा रीमान समाकलनीय नहीं है। अब हम कुछ प्रमेय देख सकते हैं कि यदि f belongs to R A B, तो ए बी पर f परिबद्ध होगा, मतलब फ़ंक्शन रीमान समाकलनीय अगर है तो वो बाउंडेड होगा, और कोई अनबाउंडेड फ़ंक्शन अपरिबद्ध फलन है तो वो रीमान समाकलनीय नहीं होगा। तो ये ध्यान देने वाली बात है कि कोई फ़ंक्शन रीमान इंटीग्रेबल है तो वो बाउंडेड होगा, और कोई फ़ंक्शन अनबाउंडेड है तो वो रीमान समाकलनीय नहीं हो सकता।
अब मान लिया कोई फंक्शन रियल वैल्यूड फंक्शन हमारा ए बी पर है और हमारी पार्टीशन एक्स आई और x i minus one a partition इसका एक विभाजन है, x i minus one to x i एक विभाजन है, ये आई हमारा वन टू एन है, सब इंटरवल में डिवाइड कर लिया। तो सबसे पहले क्या करेंगे, कैपिटल एम आई ऐसा नंबर ले लिया जो मान लीजिए आईथ सब इंटरवल के लिए सुप्रीमम वैल्यू इसकी ले ली एफ एक्स फंक्शन की। तो एफ एक्स फंक्शन की सुप्रीमम वैल्यू किसके लिए लिए, वो सारे पॉइंट जो x i minus one to i में है, मतलब आईथ इंटरवल में फंक्शन की सुप्रीमम वैल्यू ले ली है। ऐसे फंक्शन की इन्फिमम वैल्यू ले ली है आईथ इंटरवल के लिए, एक्स जब हमारा i minus one to x i में बिलोंग कर रहा है, तो इन्फिमम वैल्यू और सुप्रीमम वैल्यू को हमने capital M I small m i से डिनोट कर दिया है। तो विभाजन पी के संगत एफ के ऊपर योग अपर सम जिसको डिनोट करेंगे यू पी एफ और निम्न सम लोअर सम को डिनोट करेंगे कैपिटल एल पी एफ। तो इससे डिनोट करेंगे और इसको इक्वेशन नंबर ये सोलह और सत्रह से डिनोट कर देंगे। तो यू पी एफ आपका क्या होगा, I varies from one to n m i x i minus x i minus one, तो ये आपका अपर सम आ जाएगा। और lower sum I varies from one to m m i x i minus x i minus one, तो एल पी एफ से लोअर सम को हम लोग डिनोट करेंगे। तो एफ के ऊपर तथा निम्न रिमान समाकल को क्रमशः a to b bar f x और a bar to b f x से डिनोट करते हैं। तो अपर हमें रिमा, अपर हमने रिमान इंटीग्रेशन निकालना है तो इसका इन्फिमम ले लीजिए, लोअर निकालना है तो इसका सुप्रीमम ले लीजिए। A to b bar infimum of U P F और lower integral, lower Riemann integral के लिए a to b f x d x, supremum of L P F. तो इस तरीके से हम लोग ये कह सकते हैं। और दोनों अगर इक्वल हो जाएं तो हम कहेंगे उस कॉमन वैल्यू को कहेंगे उसका एफ फंक्शन का रिमान समाकल। तो जब दोनों इक्वल हो जाएंगे तो वो फंक्शन रिमान समाकलनीय हो जाएगा और उसकी जो कॉमन वैल्यू आएगी वो उसका रिमान समाकल होगी। अब प्रमेय छः हम लोग देख सकते हैं कि मान लिया हमारे पास कोई फंक्शन है a b to R real valued function जो हमारा परिबद्ध है, बाउंडेड है, और कोई अंतराल हमने ए बी का एक विभाजन ले लिया जो कैपिटल पी है x naught x one up to x n, तब सभी सहचारी टैग बिंदुओं के लिए capital T T I to T N के लिए ए होगा। मतलब जो हमारा एल एफ पी कैप ये छोटा होगा S F P cap which is less than equal to U F P cap, मतलब अपर सम लोअर सम से छोटा होगा। तो इस तरीके से आपका हो जाएगा अपर सम लोअर सम और रीमान सम।
तो एक तरीके से अप्रोक्सीमेशन है। अब कोई फ़ंक्शन हम लोग देख सकते हैं, वही डिरिचलेट फ़ंक्शन, तो इसके लिए अपर सम लोअर सम हम लोग देख सकते हैं। तो इसके लिए अपर सम आपका वन आएगा, क्योंकि इसकी वैल्यू जब हमारे रेशनल नंबर है तो वन है, इरेशनल नंबर के लिए ज़ीरो है। तो इसका अपर सम हमारा वन आ जाएगा, क्योंकि उस ज़ीरो टू वन इंटरवल में दोनों संख्या रहेंगी, परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या अनंत रहेंगी। तो इससे हमारा अपर सम और लोअर सम दोनों आ जाएगा, एक आएगा zero lower sum upper sum upper Riemann sum, ये आपका वन आएगा। तो ये समाकलनीय नहीं है क्योंकि दोनों अलग अलग आ रहे हैं, सेम आना चाहिए तो समाकलनीय होता। अब हम इकाई पंद्रह में रिमान समाकलनीय फलनों के कुछ गुण पढ़ते हैं, इसके क्या गुणधर्म है उसकी हम स्टडी करते हैं। तो इस पे प्रमेय है कि मान लीजिए हमारे पास कोई दो फलन है, आर ए बी, मतलब एफ और जी फलन दोनों हमारे रिमान इंटीग्रेबल हैं। तो के एफ फलन, जहाँ के एक वास्तविक संख्या है, तो के एफ भी हमारा रिमान इंटीग्रेबल होगा और उस इंटीग्रेशन की वैल्यू आएगी a to b integral a to b k f की वैल्यू आएगी k integral a to b f, क्योंकि एफ का रिमान इंटीग्रेशन हम लोग जानते हैं तो के एफ भी आपका रिमान इंटीग्रेबल होगा। के की वैल्यू आपकी ज़ीरो भी हो सकती है, के की वैल्यू ज़ीरो नहीं भी हो सकती है, तो दोनों के लिए ट्रू है। अब दो फलन है जो आपके रिमान इंटीग्रेबल हैं, तो उसका एफ प्लस माइनस जी भी आपका रिमान इंटीग्रेबल होगा और उस फलन की वैल्यू, क्योंकि एफ और जी का ये दिया हुआ ये रिमान इंटीग्रेबल है, तो a to b f plus g की वैल्यू हो जाएगी a to b f plus a to b g. तो इस तरीके से हम लोग निकाल सकते हैं कि दोनों फलन हमारे रिमान इंटीग्रेबल अगर हैं तो उनका सम भी रिमान इंटीग्रेबल होगा और उनका डिफरेंस एफ माइनस जी भी रिमान इंटीग्रेबल होगा और उसकी वैल्यू हम इस तरीके से लिख सकते हैं। अब मान लीजिए हमारे पास फाइनाइट नंबर ऑफ फलन है f one f two f n जो रिमान इंटीग्रेबल है, तो उनका लीनियर कॉम्बिनेशन जब हम लेते हैं, लीनियर कॉम्बिनेशन के लिए हमने स्केलर वैल्यूज ले लिए हैं k one k two up to k n, तो उसका लीनियर कॉम्बिनेशन जो है वो भी रिमान इंटीग्रेबल होगा और उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी अगर हम ऐसे करें कि ए टू बी एफ और एफ लीनियर कॉम्बिनेशन में ये आपका है summation i equal to one to n k i f i, तो इसकी वैल्यू आपकी आ जाएगी summation i varies from one to n k one integration f one plus k two integration a to b f two. तो इस तरीके से हम वैल्यू निकाल सकते हैं। तो फलन जिनका रिमान इंटीग्रेबल फलन है, फाइनाइट नंबर आप आए तो उसका लीनियर कॉम्बिनेशन भी आपका रिमान इंटीग्रेबल होगा और वैल्यू इस तरीके से हम लोग निकाल सकते हैं। अगली प्रमेय हमारी है कि मान लिया हमारा कोई फंक्शन रिमान इंटीग्रेबल है और जिसमें आपका एफ और जी दोनों दो फलन रीमान इंटीग्रेबल हैं और जिसमें सभी x belongs to a b interval के लिए एफ एक्स की वैल्यू जी एक्स से छोटी है। तो जब एफ एक्स की वैल्यू जी एक्स की से छोटी है किसी पर्टिकुलर क्लोज इंटरवल में ए टू बी में, तो integration a to b f minus integration a to b g, इसकी वैल्यू हमेशा इससे छोटी होगी। तो ये ध्यान देने वाली बात है कि एफ एक्स हमारा जब जी एक्स से छोटा होगा तो उसका रीमान इंटीग्रेबल इस इंटरवल में ए टू बी में ये छोटा होगा, एफ का रीमान इंटीग्रेबल जी के रीमान इंटीग्रेशन से छोटा होगा। अब मान लीजिए हमारा कोई फलन जो है x belongs to a b है, x belongs to a b है, फलन हमारा रीमान इंटीग्रेबल है और एफ एक्स हमारा absolute value of f x m से छोटी है, मतलब ये हमारा फंक्शन बाउंडेड है और उसका बाउंड कैपिटल एम है। तो integration a to b f की वैल्यू जो हमारी आएगी, इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू जो आएगी वो रीमान इंटीग्रेशन से हम लोग निकाल लेंगे इस फलन के लिए। Upper Riemann integration, lower Riemann integration दोनों निकाल लेंगे और दोनों की वैल्यू निकालने के बाद उसका अपर बाउंड जो आएगा वो आएगा एम बी माइनस ए। तो integration a to b f absolute value of integration a to b f this is less than equal to capital M b minus a. तो ये इस उपप्रमेय को हम लोग इसको प्रूव भी कर सकते हैं। अब मान लिया हमारे पास कोई फलन है कैपिटल फाई जो कि a b to real valued function है ए बी टू are, तो यदि इसके केवल एक परिमित संख्या में भिन्न भिन्न मान होते हैं जिनमें से प्रत्येक ए बी के लिए एक या अधिक उप अंतरालों के मान ग्रहण करता है, तो इसको पग फलन कहेंगे। तो जैसे हमारे हमारे पास फंक्शन है phi a b to R, एक पग फलन तब होगा जब इसके सब इंटरवल में, मान लीजिए हमारा इसका हमने सब इंटरवल किया ए टू बी का, तो पहले सब इंटरवल मान लीजिए a d, d one to D, d naught to d one capital I one, d two d one, d one d two, ऐसे हमने लिया d two d three, d n minus one d n, और जहाँ पे डी नॉट हमारा ए के बराबर है और डी एन बी के बराबर है। तो इन सब इंटरवल में जो फंक्शन की वैल्यू है तो वो है K one, K two up to K N, तो एनथ सब इंटरवल में के एन, तो ये स्टेप फंक्शन हो गया। जैसे ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन भी आपका स्टेप फंक्शन होता है, जीरो टू वन में Zero value one to two में वन, टू टू थ्री में टू, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फ़ंक्शन वो भी स्टेप फ़ंक्शन होता है, मतलब पग फलन हमारा होता है। तो इसको हम इस तरीके से भी अगर हमने एक बेसिस बेस ऐसा फ़ंक्शन ले लिया phi j a b to R, तो फाई जे एक्स की वैल्यू हमारी वन हो गई, x belongs to I j और ज़ीरो हो गई, x does not belongs to I j. तो इस इस पग फलन को इस तरीके से भी हम लोग डिनोट कर लेंगे, capital phi equal to summation j varies from one to n k j phi j, इस द्वारा इससे व्यक्त कर देंगे। ये कैसे कर देंगे, क्योंकि हमारा फाई जे को हमें पता है कि उस सब इंटरवल में अगर फाई जे है तो इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, बाकी सब इंटरवल में उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। तो इस तरीके से ये पग फलन जो है इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। फाई जे हमारा यहाँ पे बेसिस फ़ंक्शन हो गया, ये जनरेट कर रहा है उस पग फलन को। तो प्रत्येक फाई जे एक पग फलन है तथा एक प्रारंभिक पग फलन कहलाता है। फाई जे को प्रारंभिक फल पग फलन कह दें या इसको बेसिस भी हम फ़ंक्शन कह सकते हैं। तो प्रत्येक पग फलन फाई को प्रारंभिक पग फलन फाई जे के एक रैखिक संयोजन लीनियर कॉम्बिनेशन में इस तरीके से डिनोट कर सकते हैं। तो फाई हमारा ये फाई जे का लीनियर कॉम्बिनेशन है। तो इसको चाहे आप बेसिस फ़ंक्शन कहिए चाहे एलिमेंट्री स्टेप फ़ंक्शन भी कह सकते हैं। अब एक इस पर बेस्ड एक प्रमेय है, इसको भी देख लेते हैं। तो मान लिया हमारा c less than equal to d अंतराल ए बी में बिंदु है, ये दिया हुआ है, मतलब c और c d से छोटा है और ए अंतराल में बिंदु है, दो बिंदु हो गए। और फाई हमारा ए बी टू आर है, तो फाई एक्स अल्फ़ा यदि x belongs to C D और फाई एक्स हमारा zero x does not belongs to C D द्वारा परिभाषित एक फलन है, तब फाई हमारा आर ए बी मतलब रिमान इंटीग्रेबल होगा और इस उस इंटरवल की value a to b phi की वैल्यू हो जाएगी अल्फ़ा डी माइनस सी। तो ये प्रमेय हम लोग ध्यान रख सकते हैं इसके लिए क्योंकि इसका यूज़ भी होता है। अब नेक्स्ट हमारा थ्योरम ये है कि यदि अंत बिंदुओं सी लेस देन डी वाले अंतराल का उप अंतराल कैपिटल जे है तथा यदि फाई जे हमारा जो स्टेप फ़ंक्शन है वो ए बी टू आर है, तो phi j x equal to zero if x belongs to capital J and it is zero if x does not belongs to capital J. इस तरीके से अगर परिभाषित है तो इसकी वैल्यू हमारी हो जाएगी phi j belongs to R A B, मतलब जो हमारा स्टेप फ़ंक्शन है वो रिमान इंटीग्रेबल हो जाएगा, उसकी वैल्यू ए आ जाएगी। इस पर बेस्ड एक थ्योरम है, यदि फाई हमारा स्टेप फ़ंक्शन है, पग फलन है, तो फाई हमारा जो है रिमान इंटीग्रेबल होगा। तो ये जितनी भी थ्योरम्स हैं ये माइंड में रखने वाली हैं।
नेक्स्ट हमारा कुछ थ्योरम्स हैं कि कंटिन्यूअस फ़ंक्शन है रिमान इंटीग्रेबल होगा और ये फ़ंक्शन हमारा मोनोटोन है तो रिमान इंटीग्रेबल होगा। इस तरीके से हम थ्योरम एट भी देख सकते हैं कि मान लिया हमारे पास से कोई फ़ंक्शन है और उसको ए टू बी मतलब कोई पॉइंट ऑफ़ डिसकंटिन्यूटी है तो इस तरीके से लिख सकते हैं। तो इस तरीके से आज के लेक्चर में हम लोगों ने रिमान इंटीग्रेशन पढ़ा और हायर ऑर्डर के डेरिवेटिव पढ़े। तो इसमें कुछ प्रमेय भी हम लोगों ने देखी हैं, जिसमें ध्यान देने वाली बात ये होती है कि कोई भी बाउंडेड फ़ंक्शन है तो वो रिमान इंटीग्रेबल होगा। तो ये सारी बहुत सारी थ्योरम्स हैं जो हमारे माइंड में रखनी है। आज के लिए इतना ही। अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे फलनों का फलन, हम लोग देखें सीक्वेंस ऑफ़ फ़ंक्शंस को देखेंगे अगले लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।